So hey guys, welcome back to my channel. तो अब करते हैं Welded Joints के कुछ न्यूमेरिकल्स। तो, अ, सबसे पहले मैं आपको numerical पढ़ के सुना देता हूँ क्या है। A plate 100 mm wide and 10 mm thick is to be welded by another plate of by means of a double parallel fillets. The plates are subjected to static loading of 80 kilonewton. Find the length of the weld if the permissible shear stress in the weld does not exceed 55 newton per mm square. तो सबसे पहले हम डेटा नोट कर लेते हैं, क्या क्या डेटा वो हमें दिया हुआ है। तो हमें यहाँ पे विड्थ दी हुई है 100 mm की, ठीक है। हमें थिकनेस दी हुई है, थिकनेस का मतलब है कि हमें एस दी हुई है यहाँ पे 10 mm की, ठीक है। फिर हमें यहाँ पे लोड दिया हुआ है 80 किलो न्यूटन का, तो 80 into ten to the power five newton हो जाएगा। और हमें सिग्मा एस या फिर जिसको हम एफ एस भी कहते हैं वो हमें दिया हुआ है 55 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर का। तो हमें क्या निकालना था, हमें इसमें लेंथ निकालनी है वेल्ड की, हमें मतलब कि हमें एल निकालना है। तो जैसे कि हमें पता है, अ, डबल पैरेलल फिलेट्स का जो फॉर्मूला है वो P is equal to one point four one four multiply by S multiply L into में एफ एस। तो इसमें हम जब हम वैल्यूज़ पुट करेंगे तो ये आएगा 80 मल्टीप्लाई बाय टेन की power three is equal to one point four one four into ten into L into में एफ एस की वैल्यू है हमारे पास 55। तो ये हो जाएगा 80 इंटू टेन की power three divided by fourteen point fourteen into fifty five is equal to L. तो इस, तो इसको जब हम सोल्व करेंगे तो हमारे पास जो वैल्यू आएगी वो आएगी 102.86 एम एम। इसको हम राउंड फिगर कर लेते हैं एक सौ तीन M M, one zero three M M. तो आप सोच रहे होंगे कि ये हमारा आंसर आ गया, तो नहीं, ये हमारा आंसर नहीं है। हमारा आंसर क्या आएगा, जो हमारी ये वैल्यू आई है one zero three, one zero three, इसमें हम 12.5 एम एम को ऐड करेंगे। अब हम ये 12.5 एम एम ऐड क्यों करेंगे, ये, अ, जो हमारी, अ, वेल्ड होती है, वेल्ड रन होता है, जो बीड होती है, उसकी स्टार्टिंग और स्टॉपिंग के लिए हम इसको लेंथ में ऐड करते हैं। तो ये हो जाएगा 115.5 एम एम। ये हमारी लेंथ हो गई, ये हमारा आंसर हो गया। ये हमारी लेंथ होगी उस जो हमारा Welded Joint होगा उसकी लेंथ होगी ये एल की वैल्यू, ठीक है। तो ये हमारा आंसर कंप्लीट हो चुका है।
अब हम करते हैं दूसरा क्वेश्चन इसका Welded Joints का। तो सबसे पहले मैं आपको पढ़ के बता देता हूँ क्वेश्चन क्या है। A plate 75 mm wide and 12.5 mm thick is joined with another plate by single transverse weld and double parallel fillet weld. मतलब इन दोनों से हमें ज्वाइन करना है इसको। The maximum tensile and shear stresses are 70 newton per mm square and 56 newton per mm square. Find the length of each parallel fillet weld if the joint is subjected to a static loading. देखो ये कॉम्बिनेशन है सिंगल ट्रांसवर्स वेल्ड का और डबल पैरेलल फिलेट वेल्ड का। तो ये क्वेश्चन कैसे होगा, तो सबसे पहले तो हम डेटा नोट कर लेते हैं हमारे पास क्या क्या डेटा दिया हुआ है। तो हमें विड्थ दी हुई है 75 एम एम, थिकनेस यानी कि एस हमें दी हुई है 12.5 एम एम, एफ टी की वैल्यू हमें दी हुई है यहाँ पे 70 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर और एफ एस की वैल्यू हमें दी हुई है 56 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। ठीक है, तो हम इसका एक छोटा सा डायग्राम बना लेते हैं पहले। इसका डायग्राम कैसे बनेगा, इसका डायग्राम कुछ इस तरीके से बनेगा। यहाँ पर पैरेलल फिलेट है, मतलब पैरेलल फिलेट फिलेट वेल्ड है, यहाँ पर सिंगल ट्रांसवर्स फिलेट वेल्ड है। ये डायग्राम थोड़ा ख़राब सा है, इट्स ओके। ये लेंथ जो दी हुई है हमें, ये हमें 75 एम एम दी हुई है। ठीक है, तो चलिए अब क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। तो जो इफेक्टिव लेंथ है वेल्ड की, मतलब जो एल वन है उसकी वैल्यू क्या होगी, L minus twelve point five. L हमें क्या है, 75 है, 75 दी हुई है, तो इसमें से हम 12.5 माइनस करेंगे तो हमारे पास एल वन की वैल्यू आ जाएगी 62.5 एम एम। अब हमने ट्वेल्व अब हमने 12.5 यहाँ पे माइनस क्यों किया, तो देखो हमने लास्ट numerical में 12.5 प्लस किया था। वो क्यों किया था, जो मैंने बताया था स्टार्टिंग और स्टॉपिंग के लिए बीड की, उसके लिए हमने जो वेल्ड है हमारा उसकी स्टार्टिंग और स्टॉपिंग के लिए हमने 12.5 ऐड किया था, हमारे जो आंसर कैलकुलेशन के बाद आया था उसमें।
तो यहाँ पे जो हमारे पास दिया हुआ है ये हमारा प्रॉपर आंसर दिया हुआ है, ऐसे कह सकते हैं हम। तो हमारे पे जो कैलकुलेशन के बाद आना चाहिए वो अगर हम इसमें से ट्वेल्व पॉइंट फाइव माइनस करेंगे तो वो वैल्यू आएगी जो हमारे पास कैलकुलेशन के बाद आएगी। तो इसलिए हमने इसमें से हमने इसमें से ट्वेल्व पॉइंट फाइव माइनस किया ताकि हमारे पास वो वैल्यू आ जाए जो हमारे पास कैलकुलेशन के बाद आनी थी, ठीक है। तो ये वैल्यू हमारे पास कैलकुलेशन के बाद आती सिक्सटी टू पॉइंट फाइव, ठीक है। हमारे पास एल वन की वैल्यू आ चुकी है, तो हम अब एल टू की वैल्यू निकालेंगे। वो कैसे, तो देखो सबसे पहले हमें पता है कि लोड का फॉर्मूला क्या होता है, लोड क्या होता है, एरिया इनटू में स्ट्रेस, ठीक है। हमें यहाँ पे मैक्सिमम लोड निकालना सबसे पहले, तो लो ये क्या होगा, एरिया क्या होगा, सेवेंटी फाइव इंटू में twelve point five length into thickness, और स्ट्रेस हमें कितना दिया हुआ है, हम सिग्मा टी की बात करेंगे यहाँ पे, तो ये हमें दिया हुआ है सेवेंटी। इसको जब हम सोल्व करेंगे तो हमारे पास आएगा six five six two five newton, sixty five thousand six hundred and twenty five newton. ये आ गया हमारे पास लोड, जो मैक्सिमम लोड हमारा इस जो भी हमारा ये जॉइंट है, जो भी हमारा ये इस हमारे जॉइंट पे लगेगा, ठीक है। अब ये तो हमारे पूरे उस पे लगेगा, मतलब पूरे मेंबर पे लगेगा जो हमारा जॉइंट होने के बाद मेंबर है। अब अलग अलग पे मतलब सिंगल ट्रांसवर्स पे कितना लोड लगेगा और इन पैरेलल पैरेलल्स पे कितना लोड लगेगा वो निकालते हैं। तो सबसे पहले हम पी वन निकालते हैं। पी वन निकालने का क्या फॉर्मूला था, पिंगल या पी वन का मतलब है कि जो सिंगल सिंगल ट्रांसवर्स वेल्ड है वो कितना लोड कैरी करेगा। उसका फॉर्मूला है P one is equal to zero point seven zero seven S into L L one into में एफ टी। तो हम वैल्यूज पुट करेंगे तो zero point seven zero seven into S की value twelve point five into sixty two point five multiply by seventy. तो इसको जब हम सोल्व करेंगे तो पी वन की पी वन की जो वैल्यू आएगी वो है वो आएगी three eight six six four point zero six newton, मतलब कि thirty eight thousand six hundred and sixty four newton ये आएगी, ठीक है। ये हमारी पी वन की वैल्यू आ गई। अब हम निकालेंगे पी टू की। पी टू मतलब कि load load carried by parallel, load carried by double parallel fillet weld, ठीक है। तो इसकी जो फॉर्मूला है वो है P two is equal to one point four one four S into L, यहाँ पे एल टू आएगा, ठीक है, इंटू में एफ एस। तो इसकी जब हम वैल्यूज़ पुट करेंगे तो one point four one four into twelve point five multiply by L two तो हमें निकालना है, और एफ एस की वैल्यू दी हुई हमें फिफ्टी सिक्स। तो इसको जब हम सोल्व करेंगे तो ये हमारे पास आएगी अप्रोक्स नाइन नाइन्टी एल टू, हमारे पास ये वैल्यू आएगी इसके अराउंड, ठीक है। तो हमारे पास पी वन की वैल्यू है, पी टू की वैल्यू है, हमें पता है P max is equal to P max is equal to P one plus P two. तो हम इसकी वैल्यूज पुट कर देंगे। पी मैक्स की वैल्यू हमारे पास कितनी आई थी, ये sixty five thousand six hundred twenty five. P one की वैल्यू हमारे पास कितनी आई है, ये three eight six six four plus इसकी वैल्यू है ये nine nine zero L two. तो इसको जब हम सोल्व करेंगे तो तो हमारे पास जो एल टू की वैल्यू आएगी वो आएगी twenty seven point two M M. अब फिर से ये हमारी एल टू की वैल्यू नहीं होगी, इसमें हमें दोबारा ट्वेल्व पॉइंट फाइव ऐड करना पड़ेगा। तो एल टू हो जाएगी twenty seven point two plus twelve point five. तो इसमें अगर हम ट्वेल्व पॉइंट फाइव ऐड कर देंगे तो ये हो जाएगी एल टू की वैल्यू हो जाएगी thirty nine point seven M M. अब थर्टी नाइन पॉइंट सेवन को हम फोर्टी एम एम भी लिख सकते हैं, ये ये हमारे ऊपर है, ठीक है, कि हम थर्टी नाइन पॉइंट सेवन ही लिखना चाहते हैं, फोर्टी एम एम भी लिखना चाहते हैं नहीं। तो Welded Joints के सारे न्यूमेरिकल्स हो चुके हैं, मैंने दो numerical कराए हैं, इसी की तरह सारे न्यूमेरिकल्स आएंगे। फॉर्मूला बेस्ड हैं ये भी, इसमें भी कुछ नहीं है, Riveted Joints की तरह ही हैं। तो आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, अगर लगी है तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं, and also subscribe my channel. मिलते हैं अब अगली वीडियो में अलग टॉपिक के साथ।